हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त निरंजन सिंह और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं पैसेंजर लोकेटर फॉर्म के बारे में। अगर आप यूके ट्रैवल कर रहे हो तो आपको पैसेंजर लोकेटर फॉर्म भरना होता है, तो कैसे भरे और क्या क्या स्टेप्स रहते हैं और क्या क्या प्री रिक्विजिट रहता है उसका, वो सब हम इस इस वीडियो में डिटेल में देखेंगे। क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि पैसेंजर लोकेटर फॉर्म वो गलत भर देते हैं और जब वो एयरपोर्ट में पहुंचते हैं तो एयरपोर्ट अथॉरिटी उनको रोक देती है, क्योंकि वो पैसेंजर लोकेटर फॉर्म या फिर गलत साइट पे भरे रहते हैं या फिर पैसेंजर लोकेटर फॉर्म उन्होंने गलत भरा रहता है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों कि कैसे पैसेंजर लोकेटर फॉर्म भरते हैं और कौन से साइट से ये पैसेंजर लोकेटर फॉर्म भरते हैं। तो चलिए उसके लिए हमको जाना पड़ेगा हमारे सिस्टम पे और मैं वहाँ पे आपको दिखाता हूँ। तो चलिए चलते हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, सो सबसे पहले आपको ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है पैसेंजर लोकेटर फॉर्म यूके। तो यहाँ पे आपको जो सबसे पहला वाला दिख रहा है उस पर क्लिक करिए, W W dot G O V dot U K. इस पर क्लिक करने के बाद आप को दिखेगा फिल इन the, ये ऊपर वाला कुकीज़ को छोड़ दो, fill in your passenger locator form. तो इसको उसको आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको दिखेगा if you travelling to England, if you travelling to Scotland और if you travelling to North Ireland. Okay, so completing the passenger form online, ठीक है, you can use this service to fill in and submit submit a passenger locator form before you leave the U K. ठीक है, ये सब जो है you can use this service. और क्या क्या चीज़ें आपको लगेगी पैसेंजर लोकेटर फॉर्म भरने के लिए, your passport, ठीक है, आपको आपको पासपोर्ट का डिटेल देना पड़ेगा और आपको ट्रैवल्स डिटेल देना पड़ेगा कि आप कब आने वाले हो, कौन सी फ़्लाइट से आने वाले हो, ये सब डिटेल आपको देना पड़ेगा। एड्रेस देना पड़ेगा यूके में अगर आप आ रहे हो तो कहाँ रहने वाले हो। और अगर आप ग्रीन या एम्बर लिस्ट कंट्री से आते हो तो आपको कोविड टेस्ट का आ, का जो आपने बुक किया है उसका डिटेल देना होगा। और अगर आप रेड लिस्ट से आते हो तो आपको होटल क्वारंटाइन का जो है इनवॉइस नंबर देना होगा। तो मैंने आपको मतलब पिछले वीडियो में बताया था कि होटल क्वारंटाइन बुक कैसे करता करते हैं और क्या स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस रहता है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा हो तो पहले वो वीडियो जाके देख लो, क्योंकि होटल क्वारंटाइन बुकिंग इंपॉर्टेंट है करना। अगर आप होटल क्वारंटाइन बुकिंग नहीं करते हो तो पैसेंजर लोकेटर फॉर्म आप नहीं भर सकते हो अगर आप रेड लिस्ट कंट्री से बिलोंग करते हो तो। तो उसके बाद आपको उसमें जो सेकंड वाला मेल आएगा सी टी एम की तरफ से, उसमें आपको इनवॉइस नंबर मिल जाता है। तो वो इनवॉइस नंबर आपको यूज़ करना पड़ेगा आपके पैसेंजर लोकेटर फॉर्म को भरने के लिए। तो इस इधर पे आपको स्टार्ट now पे क्लिक करना है। तो स्टार्ट now पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये आपको नेविगेट करेगा एक फॉर्म पे।
यहाँ पे आपसे पूछ रहा है do you have an passenger locator form account. अगर आपके पास पैसेंजर लोकेटर फॉर्म, देखिए अभी हम भर रहे हैं पैसेंजर लोकेटर फॉर्म अकाउंट, ठीक है, उसके बाद हम भरेंगे फॉर्म, क्योंकि इधर पे लोग बहुत गलती करते हैं कि वो पैसेंजर लोकेटर फॉर्म अकाउंट को ही समझते हैं कि हमने फॉर्म भर दिया है, बट वो गलती आप ना करें। ये सिर्फ अकाउंट है, अभी आप जो क्रिएट करोगे अकाउंट क्रिएट करोगे, उसके बाद आप फॉर्म भरोगे। तो अगर आपने अगर आपके पास अकाउंट है तो वेल एंड गुड है, तो आप इधर पे सेलेक्ट कर लो यस और साइन इन कर लो। अगर आपके पास नहीं है तो नो सेलेक्ट करो और कंटिन्यू करो। और देखिए ये अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको ये चार चीज़ की ज़रूरत लगेगी, name, contact details, passport detail और एड्रेस, ठीक है। Do you want to create an account, तो येस करो, कंटिन्यू। फिर इधर पे इधर पे साइन अप ऑप्शन देख रहे हो, साइन अप पे क्लिक करो। यहाँ पे आपको देना है डिटेल। तो उसके बाद आपको एक ओ टी पी आएगा, आपके रेस्ट जो भी आपने नंबर दिया है उस पर ओ टी पी आएगा। तो, तो जो भी आपको ओ टी पी आएगा वो इधर पे डाल दो और कंफर्म अकाउंट करो। फिर उसके बाद आपके मेल आईडी पे जो भी आपने मेल आईडी दिया है उस पर एक लिंक आएगा, वो लिंक पे आपको जाके वैलिडेट करना है। वो लिंक पे क्लिक करोगे तो वैलिडेट हो जाएगा। वो लिंक पे कर करना है जाके क्लिक। तो मैं अपने मोबाइल पे जीमेल ओपन किया है मैंने, वो वहीं से कर रहा हूँ। तो आपको ऐसा आएगा कि email address has successfully verified. उसके बाद आपको इसको रिलोड करना है। रिलोड करने के बाद आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। तो ये होने के बाद आपको जो भी आपका पासपोर्ट नंबर होगा, नाम होगा, वो आपको देना है। फैमिली गिवन नेम में आपका नाम और फैमिली नेम में आपका सरनेम। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है।
उसके बाद आपको आपका जेंडर सेलेक्ट करना है, सेव एंड कंटिन्यू करना है। फिर आपको यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है, जो भी आपका पासपोर्ट पे डेट ऑफ बर्थ है वो डाल दीजिए। सेव एंड कंटिन्यू करिए। फिर यहाँ पे आपको आपका मोबाइल नंबर देना है, रीटाइप करिए। ये होने के बाद सेकेंडरी फ़ोन नंबर अगर आप देना चाहते हो तो सेकेंडरी नंबर भी दे सकते हो, और your repeat your secondary phone number आपको वापस से करना पड़ेगा। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको ये उनको परमिशन देना है, contacting you by phone, how can we contact you when you are in the U K. तो आप अगर आपको अगर यूके अथॉरिटी का अगर आपको कांटेक्ट करना है तो किसके थ्रू कांटेक्ट करें, तो I can be contacted by phone call और टेक्स्ट मैसेज, ठीक है। या अगर आपके इनकमिंग बंद है, कुछ इशू है फ़ोन में, तो आप टेक्स्ट मैसेज भी सेलेक्ट कर सकते हो। तो डिपेंड्स ऑन आपकी प्रायोरिटी, आप कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो। उसका सेव एंड कंटिन्यू करिए। उसके बाद आप your home address, तो जो भी आपका होम एड्रेस है, is your home address is in U K, अगर आपका होम एड्रेस यूके का है तो यूके डालो, अगर नहीं है तो नो करो, येस है तो येस करो। तो अगर आपका होम एड्रेस यूके है तो आप यूके का पोस्ट कोड डालो। तो मैं ऐसे रैंडमली कुछ भी डाल रहा हूँ, तो इसमें सेलेक्ट कर लो। तो मैं अभी होटल का ही डाल देता हूँ, मैंने ऐसे कुछ भी डाला है, बट आप आपका परमानेंट एड्रेस डालिए जो आपके पासपोर्ट पे है। फिर उसके बाद passport number, repeat passport number, issue country, passport country issue और उसकी एक्सपायरी डेट और सेव एंड कंटिन्यू।
फिर उसके बाद your profile check कर लो कि आपका प्रोफाइल सही है, अगर सही है तो कंटिन्यू करो। तो ये that's it, आपका अकाउंट क्रिएट हो चुका है। अब सेकंड चीज़ है जो मैंने आपको पहले भी बोला है कि अभी सिर्फ आपका अकाउंट क्रिएट हुआ है और अब आपको क्रिएट करना है फॉर्म, जो कि मैंडेटरी है आपको यूके ट्रैवल करने के लिए। तो क्रिएट न्यू फॉर्म पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको डालना है when do you plan to arrive in the U K. तो कंसिडर करो मैं कल की डेट डाल देता हूँ, तो आप जब भी मतलब आ रहे हो तब की डेट डालिए। फिर टाइम यूके टाइमिंग के अनुसार डालो कि जब आप इधर पे अराइव करने वाले हो। When do you plan to leave U K, अगर आप समझ लो कोई वैलिड मतलब आपको कोई वैलिड डेट तक आ रहे हो या फिर मतलब फिक्स डेट है कि इस डेट को आप जाने वाले हो, तो आप यहाँ पे जाने का भी डेट डाल सकते हो। अगर आपको कंफर्म नहीं है कि आप कब जाने वाले हो तो इसको ऑप्शनल है, इसको छोड़ सकते हो। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू करिए। उसके बाद आप सेलेक्ट करिए your travel plan, what are your plan travel plan, आप क्यों आए हो यूके, तो स्टे इन the UK. और अगर आपको कोई और दूसरा ऑप्शन है तो आप ये भी कर सकते हो कि travel to U K more than once within forty eight hours, for example crew members and all, ठीक है। तो अगर आप समझ लो सिर्फ फोर्टी एट आवर्स के लिए आए हो तो ठीक है, या फिर अगर आप फ्लाइट चेंज करने के लिए आ रहे हो तो ये सब आपको मेंशन करना पड़ेगा। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू। फिर where you will arrive in the U K, तो आपका एड्रेस जहाँ पे आप आने वाले हो, तो समझ लो लंदन मैंने डाल दिया, लंदन सिटी। आपका जो भी एड्रेस होगा वो एड्रेस डाल दो, कहाँ से आ रहे हो, what country are you travelling from, India, and कौन से एयरलाइन से आप आ रहे हो, which company are you travelling with, तो एयर इंडिया। अगर फ्लाइट का नाम अगर आपके इसमें नहीं है तो आप इस पर क्लिक कर सकते हो, the company I am travelling with is not listed पे, ठीक है। और उसका फिर what is the flight number, flight number आपको इस पे देना पड़ेगा। और कोच नगर नंबर अगर आपको पता होगा तो कोच नंबर भी इधर पे देना पड़ेगा। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। फॉर्म बिल्कुल सिंपल है, बट हाँ एक्यूरेट भरिए, नहीं तो आगे चल के आपको प्रॉब्लम हो गई इमिग्रेशन में और यूके बॉर्डर में आपको रोक लिया जाएगा अगर आपने कुछ भी फॉल्ट इसमें भरा होगा तो। People you are travelling with, तो are you travelling to U K with anyone under eighteen years old that you are including on this form. तो अगर आप मतलब कोई भी अठारह साल से नीचे के साथ ट्रैवल कर रहे हो तो आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है येस, अगर नहीं तो नो।
उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है what you need to do when you are arrive in the U K depend on where you visit during the ten day before you arrive, ठीक है। Have you visited और will you will you visit any island in this country during ten days before you arrive in the U K. अगर आप समझो इंडिया में इंडिया से आ रहे हो तो क्या आप उस मतलब दस दिन आने से दस दिन पहले कोई भी आइलैंड में, इंडिया के कोई भी आइलैंड में घूमे हो तो आपको सेलेक्ट करना है येस, अगर नहीं तो नो। अगर आप येस सेलेक्ट करते हो तो आपको आइलैंड नेम और मेन आइलैंड नेम भी देना पड़ेगा। तो मैं नहीं किया था तो नो करना है। फिर उसके बाद अराइवल डेट, अगर समझ लो आप मतलब इंडिया में एज ए घूमने आए हो या फ्लाइट चेंज है आपकी, ऐसा कुछ है, तो आपको इंडिया में आप कब आए हो ये भी डालना पड़ेगा, या फिर रेड लिस्ट कंट्री में कब आए हो तो वो भी डालना पड़ेगा। और अगर आप समझ लो वहीं पे रहते हो, जैसे मेरे केस में मैं इंडिया में ही रहता था, तो ये अराइवल डेट मेरे को डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं तो वहीं से बिलोंग करता हूँ, राइट। तो वो डालने की ज़रूरत नहीं है, बट डिपार्चर डेट मेरे को डालना पड़ेगा। डिपार्चर डेट मेरा क्या रहेगा, जिस दिन मैं इंडिया छोड़ के जाने वाला हूँ, मीन्स जिस दिन मेरी यूके के लिए फ़्लाइट होगी, तो मेरी यूके की फ़्लाइट है इक्कीस तारीख को, तो मैं फिर इक्कीस तारीख को डालूंगा कि भाई मैं इंडिया से डिपार्चर कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये डालने के बाद सेव एंड कंटिन्यू करना है। फिर उसके बाद आपको पूछेगा any other country और island have you visited और will you visit any other country और island in ten days before coming to U K. अगर समझ लो ऐसा केस है कि भाई आप यूके से पहले कोई दूसरे भी कंट्री में ट्रैवल कर किया है या विद इन टेन डेज या कोई आइलैंड में ट्रैवल किया है, तो आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है येस, अगर नहीं तो नो करना है। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू करना है। फिर your hotel quarantine detail, ठीक है। तो कैसा है कि अगर आप यूके गवर्नमेंट के ऑफिशियल साइट पे जाते हो तो आपको वहाँ पे कुछ कुछ एक्सेप्शंस दिए हैं, ठीक है। तो कोई कोई एक्सेप्शन रेड लिस्ट कंट्री से कोई बंदे मतलब कोई पर्सन आ रहा है तो अगर वो कुछ एक्सेप्शनल कैटेगरी में बिलोंग करता है तो उसको होटल क्वारंटाइन करने की ज़रूरत नहीं है। बट अगर अगर जैसे स्टूडेंट वीज़ा या वर्कर वीज़ा पे आ रहे हैं या सेटलमेंट वीज़ा पे आ रहे हैं तो आपको होटल क्वारंटाइन करना कंपलसरी है। तो इधर पे वही क्वेश्चन पूछा, are you travelling for reason that means you don't need for quarantine. तो तो अगर आपका कुछ ऐसा रीज़न है जिसमें को क्वारंटाइन की ज़रूरत नहीं है तो येस करना है, और अगर है तो नो करना है, अगर क्वारंटाइन करना पड़ेगा तो नो करना है। फिर आपको इधर पे इनवॉइस नंबर देना है जो कि आपको मेरे मैंने जो वीडियो पिछला जो वीडियो बनाया था उसमें मैंने पूरा क्लियरली मेंशन किया है कैसे आप होटल क्वारंटाइन बुक कर सकते हो यूके में। और उसमें जो आपको सेकंड मेल आया था जो मैंने आपको दिखाया था उसमें का जो इनवॉइस है वो आपको इधर पे डालना कंपलसरी है। फिर उसके बाद आपको वो मिलने के बाद, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में और इन्फो बटन इन्फो बटन पे क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हो, क्योंकि अगर आप वो नहीं भरोगे तो ये आपका पैसेंजर लोकेटर फॉर्म वैलिड नहीं होगा। प्लीज़ इनवॉइस नंबर सही भरो, नहीं तो फिर आपको इमिग्रेशन में प्रॉब्लम होगी। उसके बाद आपको इसका होटल होटल का पिन पास पासकोड देना पड़ेगा, तो होटल का पासकोड सर्च करो इधर से। फिर उसके बाद तो तो अगर आपका ये होटल है, अगर इसमें लिस्टेड है तो ठीक है, अगर नहीं है तो एंटर एड्रेस मैनुअली करना है और उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू करना है। उसके बाद ये सब आपको डिटेल एक बार आप चेक कर लेना है, सब जो डिटेल है उसका आपको प्रीव्यू दिख जाएगा। अगर कुछ भी चेंजेस होगा तो आप चेंज बटन पे क्लिक करके, ऐड बटन पे क्लिक करके आप चेंज कर सकते हो। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है आपको। फिर यहाँ पे आप कुछ इसमें सेलेक्ट कर सकते हो, send me P D F by mail और I understand I must have proof of negative corona virus test when I travel to U K. तो जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि भाई आपको R T P C R report चाहिए विद इन सेवेंटी टू आवर्स का, तो आपको इस पर एग्रीमेंट जो है इनका उसको टिक करना है और उसके बाद सबमिट करना है। जैसे ही आप सबमिट इसको पे करते हो, आप डाउनलोड और प्रिंट पे जाओगे और वहाँ से आप डाउनलोड और प्रिंट आप अपना पैसेंजर लोकेटर फॉर्म कर लें और मेल पे भी मेल पे आपको पैसेंजर लोकेटर फॉर्म आ जाएगा, बट आप इसका प्रिंट आउट हार्ड कॉपी ले लें जिससे आपको इमिग्रेशन में कोई दिक्कत ना हो। सो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और आपको समझ में आया होगा कि पैसेंजर लोकेटर फॉर्म कैसे भरा जाए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे सेफ। धन्यवाद।